नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल धन्राज शॉर्ट एंड अकैडमी इस टैनो क्लासिस में दोस्तों आज का हमारा डिक्टीशन है उपी शुकला डिक्टीशन गती 100 शब्द प्रति मिनट डिक्टीशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद गेट रेडी स्टार्ट उपाध्यक्ष जी इस सदन के सामने विदेश मंत्री जी ने जो यह संविदान संशोधन विदेयक प्रस्तोत किया है इसका मैं विदे से समर्थन करता हूँ विराम मैंने और शायद इस सदन के बहुत से माननी सदस्यों ने इस देश के इतिहास का गहरा अध्यन किया होगा और उनको भी यह इसमर्ण होगा कि भरत के अंदर अनेकों प्रांत और देशी रियासतें या राज्य हुआ करते थे विराम हमें इसमर्ण है कि उनहीं में से सिक्किम भी एक है जो हमारे देश का उसी प्रकार का राज्य है जैसे अन्य राज्य है लेकिन इतिहास इस बात का साक्षी है कि जो हमारे देश का एक अंग था जिसकी लगबग एक लाख जनता ने हमारे साथ मिलने की इच्छा प्रकट की थी उसको पिछले 27 सालों में उन मौलिक अधिकारों का प्रयोग करने का अवसर नहीं मिला जिनका अधिकार उनको 1947 के बाद और विशेश रूप से 1952 के बाद जब हमारा देश गनराज्य बना था मिलना चाहिए था विराम आज इतने सालों के बाद फिर हमारे देश के जो इतिहास में ऐसा निर्णे करने का अवसर आया है जो कभी बुलाया नहीं जा सकता विराम पैरा महदय मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि सिक्किम की जनता जो पिछले कई सालों से अपने अधिकार से वंचित रही उसके लिए आंदोलन करती रही और भारत के साथ भारत की जनता के साथ अपने को मिलाने की चेश्टा करती रही उसकी इसमांग की तरफ भारत सरकार का ध्यान गया और भारत सरकार ने हमारी प्रधान मंत्री ने उसकी जनता की इच्छाओं का समादर किया विराम मैं इसके लिए उन्हें बधाई देता हूं विराम मैं यह मानता हूं कि इस मसले पर निर्णे लेने में आरंब से ही बूल हुई और अब उसका सुधार हो रहा है विराम हमारे देश का जो उत्री अंचल है उसकी तरफ हमारी सरकार का ध्यान गया है और उसकी इच्छा उंका की पूर्ती करने का अफसर आया है विराम मैं समझता हूं कि इस कदम का न केवल इस सदन के सदस्यों बलकि सारे देश की जनता रिदय से स्वागत करती है विराम पैरा मान्यवर मैं यह भी निवेदन करना चाहता हूं कि सिक्यम राज्य की जनता की इच्छाओं का मान रखने के बाद हमारे देश के उपर एक बहुत बड़ा उत्तरदायत्व आ गया है विराम हमने पिछले 25 वर्षों में इस देश के विकास के लिए और जितनी योजनाएं बनाई चाहे वे शिक्षा के शेत्र में हो या उद्योग दंदों को बढ़ाने और रोजगार देने के संबंद में हो उनसे हमारे देश की जनता तो लाब उठा सकी लेकिन सिक्किम प्रदेश की जनता उनसे वंचित रही विराम अब वह समय आ गया है जब हम अपनी योजनाएं बनाते समय सिक्किम का विशेश ध्यान रखें विराम इस आवसर पर मैं यह भी इसपस्ट करना चाहता हूँ कि सिक्किम के राजा की जो भी नीती हमारे प्रती रही हो उसकी और हमें विशेश ध्यान देने की अवशक्ता है विराम इस महान देश में बहुत से लोग गलतियां करते रहे हैं लेकिन मैं समझता हूँ कि उनको सही रास्ते पर आने का अवसर देना चाहिए विराम आशा करते हैं आप सभी को डिक्टिशन पसंद आई होगी तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कहें तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें धन्यवाद